तो आज ना एक कमाल की बात करते हैं, फास्टेस्ट रास्ता, फास्टेस्ट वे कि सर क्या सिलेबस को बहुत फास्ट और इफेक्टिव तरीके से कर सकते हैं। मैं बोलूंगा हाँ भाई, आपको मेरा प्लान फॉलो करना, और मैंने बहुत ईमानदारी से बोला है, मतलब एक परसेंट भी झूठ नहीं है और एक परसेंट भी मक्कारी नहीं है, बिल्कुल सच बात है। अब देखो प्लान बताऊंगा, उसको फॉलो करना प्लीज। देखो वो आपके ऊपर है, मैं बहुत सारे ऑप्शन दूंगा आपके पास। देखो मैं काम की बातें करता हूं सीधा। देखिए फास्टेस्ट वे की बात करते हैं तो अगर हम साइंस स्ट्रीम की बात करें तो मेरे चैनल पे मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं साइंस की अगर हम बात करें, साइंस की अगर हम बात करें तो दो है भैया अपने पास, फिजिक्स और केमिस्ट्री है। तो फिजिक्स को भी भूल जाओ भैया, फिजिक्स की बारे बात बाद में करेंगे, बच्चों को केमिस्ट्री में बहुत तकलीफ है, फिजिक्स की केमिस्ट्री की बातें करते हैं। देखो क्या केमिस्ट्री में बहुत आसानी से बहुत जल्दी सिलेबस को खत्म किया जा सकता है? हाँ, केमिस्ट्री में गिनती के नौ चैप्टर है आपके। अगर हम चैप्टर, चैप्टर को गिने तो नौ चैप्टर है गिनती के, आपको ये बात पता है, जिसमें सबसे बड़ा पार्ट है ऑर्गेनिक और फिजिकल केमिस्ट्री। आपका जो डी एंड एफ ब्लॉक है और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है उसको भूल जाओ, वो चैप्टर बहुत ईजी है, ईजी है। और मैं, मैं मजाक नहीं कर रहा, जिस क्वेश्चन पे हाथ रख दूंगा वो क्वेश्चन एग्जाम में दिखाई देगा। मेरा ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, बहुत टाइम से ऐसा ही हो रहा है, सॉरी, माफी चाहता हूं अगर आपको मुझ में कॉन्फिडेंस लगे, ओवर, ओवर नहीं है, एक्सपीरियंस कह सकते हो, या फिर इतनी बार हो गया है कि जिस क्वेश्चन पे हाथ रखते हो एग्जाम में आ जाता है। तो जो आपका दो चैप्टर है इनऑर्गेनिक का, डी एंड एफ ब्लॉक और कोऑर्डिनेशन, उसको भूल जाओ, वो तो मैं आपको ऐसे ही करा दूंगा। अभी हम बात कर रहे हैं कि सिलेबस हमें फास्टली कवर करना है। दो तरीके हैं, बड़ा सिंपल। आप फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री दोनों को साथ लेके चलोगे। कैसे लेके चलेंगे सर साथ? देखिए आपको फिजिकल केमिस्ट्री स्टार्ट करनी है Munil sir चैनल के वन शॉट से, एंड बिलीव मी ये बहुत बाप वीडियो है। Munil sir चैनल के वन शॉट से स्टार्ट करनी है। अगर आपके पास टाइम कम बचा है और आपको जल्दी से सिलेबस, कि यार मेरे को तीन महीने में सिलेबस खत्म करना है, सितंबर तक ही सिलेबस को खा जाऊंगा, सिलेबस में हाथ डाल के खा जाऊंगा पूरा, अच्छा, तो अगर physical chemistry Munil sir one shot से देखिए, या अगर आपके पास टाइम है, आपको तसल्ली है कि मेरे पास इतना टाइम है, मेरे पास टाइम मैनेज हो रहा है, मैं ओपन स्कूल से पढ़ता हूं, मैं घर पे बैठ के पढ़ता हूं, मैं कोटा में किसी रूम में बैठ के पढ़ रहा हूं, तो Munil sir chemistry lecture wise, Munil sir chemistry channel है ये, Munil sir क्या है, चैनल का नाम है जिस चैनल पे आप ये वीडियो देख रहे हो। और Munil sir chemistry मेरा दूसरा चैनल है जहां पर लेक्चर वाइज आ रहा है डीपली, जिसमें एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल, PYQ सब कुछ कवर किया जा रहा है। तो आप वन शॉट को ट्राई कीजिए अगर सिलेबस जल्दी खत्म करना है, और थोड़ा बहुत टाइम है, तसल्ली है, स्कूल स्कूल नहीं जाते हो, टाइम मैनेज हो रहा है, तो Munil sir chemistry से लेक्चर के साथ साथ previous year question, numericals, NCERT सब कुछ इसके अंदर है, वो देखना स्टार्ट कीजिए।
और फिजिकल केमिस्ट्री को साथ लीजिए और ऑर्गेनिक को भी साथ रखिए। सर ऑर्गेनिक कैसे साथ रखेंगे बता रहा हूं, देखो आप फिक्स कर लो कि दो घंटे मुझे फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ना है क्योंकि इसमें प्रैक्टिस करना होता है, और फिक्स कर लो कि मुझे दो घंटे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना है, समझना है और चीजों को याद करना है। आप फिक्स कर लो, दो घंटे नहीं तो एक काम करो ना आप लोग, ये याद करने वाली चीज है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री याद करने वाली चीज है, कम टाइम है तो एक घंटे इसको डेली पढ़ो। यानी सर आप ये कह रहे हो कि केमिस्ट्री को मैं दो घंटे ये पढ़ूंगा और एक घंटे ये पढ़ूंगा, इस प्रकार से मेरा दोनों साथ में चलता रहेगा। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो बच्चे ये प्लानिंग कर रहे हैं कि वो लास्ट में कर लेंगे, तो यकीन मानो लास्ट में वो कर ही नहीं पाएंगे। लास्ट में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तुमसे याद ही नहीं होगी, लास्ट में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री किसी से नहीं होती है, तो लास्ट के चक्कर में मत पढ़ो। सही बता रहा हूं, फिजिकल केमिस्ट्री चलाते रहो, organic chemistry Munil sir channel, इस पे हेलो अल्केन वाला डल गया है, बाकी अब डिमांड बढ़ेगी तो और भी लेक्चर्स आएंगे। ऑर्गेनिक की डिमांड ही नहीं है भाई साहब, हेलो अल्केन इतना सुंदर डाला था, इतना गजब डाला था, कोई डिमांड ही नहीं है। बच्चे कह रहे भाड़ में जाओ। अरे भैया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट करो, एक घंटे डेली पढ़ना स्टार्ट करो Munil sir चैनल से। आपके पास केमिस्ट्री के दो चैनल है, Munil sir वन शॉट के लिए बहुत ही गजब, लेक्चर वाइज देखना है लेक्चर वाइज तो Munil sir केमिस्ट्री जाओ देखो, और ऑर्गेनिक यहां से स्टार्ट कर दो। अगला चैप्टर मैं प्रिपेयर कर रहा हूं, डाल दूंगा। तो कुल मिला के अगर आपको केमिस्ट्री सबसे फास्ट तरीके से करना है तो आपको ऑर्गेनिक और फिजिकल दोनों साथ में करना चाहिए। फिजिकल क्यों करना चाहिए? क्योंकि भैया ये तो करना ही पड़ेगा, प्रैक्टिस का खेल है सारा। सर ऑर्गेनिक क्यों करें हम साथ में? क्योंकि ऑर्गेनिक लास्ट में याद नहीं कर पाओगे। बच्चे सोचते हैं कि भाई हम लास्ट में याद कर लेंगे, नहीं होगा। तो इन दोनों को साथ में लेके चलो, और ये दोनों खत्म होते ही आपका सिलेबस खत्म हो गया। ये दोनों खत्म होते ही सिलेबस पे क्रॉस मार दो भैया, फिर तो RIVISION करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है, SAMPLE PAPER करना है, जो मैं ही कराऊंगा आपको, इसी चैनल के ऊपर कराऊंगा। अच्छा तो सर आप कह रहे हो कि केमिस्ट्री ऐसी निपटा देंगे, हम निपटा देंगे। तीन महीने फॉलो कर लो, तुम्हारी केमिस्ट्री निपट गई पूरी, गारंटी दे रहा हूं मैं, गारंटी दे रहा हूं, लिख लिख के गारंटी दे रहा हूं कि तीन महीने के अंदर तुम्हारा सिलेबस खत्म हो जाएगा। तीन महीने के अंदर, तीन माह, तीन माह काफी है बस। और बचे तो दो, दो, दो चैप्टर बच गए। कौन कौन से बच गए? वो छोटू छोटू डी एंड एफ और कोऑर्डिनेशन, वो चुटकी बजाएंगे और खत्म कर देंगे। तो तीन महीने का टारगेट ये लेके चलो और आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री खत्म हो जाएगा। अब फिजिक्स में बात करूं भैया, मुझे माफ करना, मैं झूठ नहीं बोलना चाहता। फिजिक्स में एक सिंपल सा नियम याद रखो, मैं बहुत फिजिक्स को पढ़ा हूं, मुझे पता है। फिजिक्स के अंदर ध्यान रखना, slowly is the fastest way of success. इसको पढ़ना कभी, सोचना क्या लिखा है कि फिजिक्स में स्लो चलना ही फास्ट है। फिजिक्स में जल्दीबाजी नहीं कर सकते कि ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, फर्स्ट बुक भी कर ली, सेकंड बुक भी कर ली, नहीं, डोल जाओगे।
तो फिजिक्स के अंदर ध्यान रखना, slowly is the fastest way of success. तो यहां पर भैया आपको स्लो ही रहना है, यहां जल्दीबाजी ट्राई नहीं करना है। यहां जल्दीबाजी ट्राई करोगे खाई में गिर जाओगे, यहां पर जल्दीबाजी करोगे तो एक भी न्यूमेरिकल नहीं बनेंगे। आपको चैप्टर को गहराई से समझना है। अब चैप्टर को गहराई से समझने का करना पड़ेगा, गहराई से समझने के लिए आपको वन शॉट जो Munil sir पे मिल रहे हैं उसे फॉलो कर लो। वन शॉट फॉलो करने के बाद REVISION वीडियो जो मिल रही है, स्मॉल वीडियो, डेढ़ दो घंटे की जो REVISION वीडियो मिल रही है Munil sir physics चैनल पे, उस पे जाओ। दो चैनल है, डिस्क्रिप्शन में सबका डाल दूंगा। Munil sir चैनल जिस पर आप ये वीडियो देख रहे हो, Munil sir physics, वहां से REVISION कर लो, ठीक है। और फ्यूचर में जब इसके ऊपर PYQ आएंगे, इस चैनल के ऊपर PYQ आएगा, एनसीईआरटी सॉल्यूशन आएगा, SAMPLE PAPER आएगा, अभी आ रहा है, सब डिजाइन कर रहा हूं मैं, SAMPLE PAPER आएगा और मैं खुद की बुक बना रहा हूं, उस बुक के क्वेश्चन यहां पर आएंगे Munil sir physics चैनल पे। तो कुल मिला के बताऊं तो हमें फिजिक्स, हमें फिजिक्स में स्लो ही चलना पड़ेगा। स्लो क्यों चलना पड़ेगा, वरना फिर न्यूमेरिकल्स नहीं बनेंगे, कॉन्सेप्ट अच्छे से नहीं आएगा। तो फिजिक्स में आप वन शॉट देखो Munil sir चैनल से, REVISION के लिए स्मॉल वीडियो देखो, PYQ देखो, एनसीईआरटी देखो, SAMPLE PAPER देखो इस चैनल से, Munil sir physics चैनल से। अच्छा, या अगर आपके पास टाइम अच्छा खासा है तो Munil sir physics चैनल पे लेक्चर वाइज डाल रहा हूं मैं, lecture wise, lecture 1, lecture 2, lecture 3, detail lecture जिसमें एनसीईआरटी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सब कुछ होता है। आप डायरेक्टली इसको फॉलो कर सकते हो। वन शॉट भी देख लो, मैं तो कहता हूं REVISION भी कर लो और टाइम बचे तो ये भी कर लो। लेकिन फिजिक्स में भाई जल्दीबाजी मत करना, फिजिक्स में जितना टाइम लगेगा लगाओ, एक चैप्टर में 2 हफ्ते लगाओ, 1.5 हफ्ते लगाओ, एक हफ्ता लगाओ, ऐसे ही चलेगा। तो फिजिक्स के लिए सॉरी कह रहा हूं, केमिस्ट्री के लिए मैंने आपको बताया क्योंकि केमिस्ट्री में यह संभव है। फिजिक्स, फिजिकल और ऑर्गेनिक को हम साथ में किया जा सकता है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूं केमिस्ट्री को साथ में करने का प्रयास मत करना, वरना फंस जाओगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उससे पहले सुन लो, अगर नए हो तो एक बार मेरे लेक्चर चेक कर लो, आपके खून में ना कॉन्फिडेंस दौड़ेगा और आप भी देखना मुझसे प्यार करने लग जाओगे। और जो बच्चे मुझे पहले से जानते हैं एक बार कमेंट में लिख देंगे सर हम आपसे प्यार करते हैं और अक्टूबर तक सिलेबस चाहिए। अगर अक्टूबर तक सिलेबस नहीं दिया ना सर, टोंग तोड़ दी जाएगी। <laughs> मजाक कर रहा हूं। सारे बच्चे एक बार प्रेशर बनाओ मेरे ऊपर कि सितंबर अक्टूबर तक सिलेबस चाहिए, प्रेशर बनाओ यार, बहुत प्रेशर बनाओ, इतना प्रेशर बनाओ कि मैं अभी तुरंत भागू उसकी तरफ, बाथरूम की तरफ। मजाक कर रहा हूं। Bye bye, enjoy your day.